सौरभ इस समय वहां पर मौजूद हैं जहां पर पूरे कार्यक्रम को रखा गया है, जहां रस्में निभाई जानी है। सौरभ, इस समय वहां पर क्या तैयारी हो रही है और मेहमानों की लिस्ट में कौन-कौन शामिल है, कौन कब पहुंच रहा है, क्या जानकारी आपके पास?
देखिए शिखा, ढोल नगाड़ों के साथ anant ambani इस जियो सेंटर के लिए निकलता है। मेरे पीछे देख सकते हैं सजावट को, बहुत क्रेज देखा जा रहा है। आम पब्लिक भी यहाँ रुक के इस सजावट को देख रही है। ये जो सामने मैं गेट दिखा रहा हूँ आपको, ये यहाँ पे वीआईपी मूवमेंट हो रही है और यहाँ पे सारे वीआईपीज आ रहे हैं। जिस गेट को आप मेरे पीछे देख रहे हैं जो फूलों से सजा हुआ है, इसमें सारे वीआईपीज आ रहे हैं और लगातार वीआईपी के आने का सिलसिला जारी है। रणवीर सिंह हमारे सामने आए, बेहद ही एथनिक वेयर के साथ सब लोग यहाँ पे आ रहे हैं। एक ड्रेस कोड रखा गया है जिसके तहत जितने भी सेलिब्रिटीज़ हैं, इवन जॉन सीना आप देखेंगे जो डब्ल्यू डब्ल्यू ई रेसलर हैं, वो भी इंडियन वेयर में हमें दिखाई दिए। तो मेहमानों का सिलसिला लगातार जारी है, लेकिन सबसे अहम बात यह है कि कल मोदी जी का भी प्लान है यहाँ पे आने का और anant ambani और राधिका को आशीर्वाद देने वो यहाँ पे आएंगे।
हम्म। अच्छा, यहाँ मैं देख रही हूँ सौरभ, बहुत सारे लोग इकट्ठा हैं और अंबानी फैमिली वेडिंग है, तो ऐसे में जो लोगों का क्रेज़ है वो ये भी है कि तमाम जो एक्टर्स पहुंच रहे हैं उन्हें तो वो देखें, लेकिन जो दूल्हा दुल्हन है उनकी भी एक झलक मिल जाए।
जी
तो ऐसे में क्या इसके लिए भी कोई खास इंतजाम किया गया है या फिर ये पूरी रैप्ड अप पार्टी होगी?
देखिए, मैं अभी अंदर था और अंदर एक हमारे लिए जगह बनाई है जहाँ पे सब लोग रेड कारपेट पे आ रहे हैं और हम उन्हें अपने कैमरे से कैप्चर कर पा रहे हैं।
हम्म।
अभी तक राधिका और अनंत नहीं आए हैं, उनकी झलक देखने को नहीं मिली। हालांकि पूरी अंबानी परिवार एक साथ रेड कारपेट पे दिखाई गया है, उसके विजुअल भी हम लगातार अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं। लेकिन अभी लोगों को जो सबसे ज़्यादा क्रेज़ है कि अनंत और राधिका ने क्या पहना होगा, क्योंकि जिस तरह से लगातार हम Bharat 24 पिछले कई दिनों से बता रहे हैं कि आखिर दोनों किस स्पेशल ड्रेसेस में हमारे सामने आ रहे हैं, कितने स्पेशल फंक्शंस हो रहे हैं, क्योंकि जितने लगातार फंक्शंस उनके हो रहे हैं, लगातार लोगों का क्रेज़ बढ़ता जा रहा है कि आखिर अब अगले फंक्शन में किस तरीके से दोनों सेलिब्रेट करने वाले हैं। और मैं आपको बता दूं कि आज विधि लगन का जो कार्यक्रम है वो सुबह से स्टार्ट हो गया था। अब थोड़ी देर बाद उनकी जो वेडिंग है उसकी तैयारी स्टार्ट होगी और उनकी वेडिंग संपन्न होगी। और कल उनको आशीर्वाद समारोह उनका रखा गया है, चौदह तारीख को रिसेप्शन रखा गया है, पंद्रह तारीख को एक और रिसेप्शन रखा गया है शिखा, जिसमें जो आम लोग हैं वो भी आके अपना आशीर्वाद दे पाएंगे दोनों को।
हम्म। हम्म। हमने सौरभ पार्टीज देखी है और हमने देखा कि प्री वेडिंग का सेलिब्रेशन जो है वो जामनगर में भी हुआ, गुजरात में भी हुआ, तो क्या आगे इसकी भी कोई प्लानिंग है?
जी
और अगर आप ज़रा तस्वीरें दिखा सकें कि वहाँ तैयारी किस तरह की हुई है।
जी देखिए, मैं आपको फिर एक बार दिखाता हूँ। देखिए जियो सेंटर को जिस तरीके से सजाया गया है, एक एवी आप सामने चलते हुए देख पाएंगे, हालांकि सामने पेड़ है लेकिन उसके पीछे एक एवी चल रही है। इस तरह की तमाम एवीज बनाई गई हैं अनंत और राधिका के लिए, क्योंकि जिस तरीके से हमने सभी को बताया कि एक वान तारा जो अनंत अंबानी के दिल के काफ़ी करीब प्रोजेक्ट है और उनको किस तरीके से जानवरों से प्यार है, और वही वही थीम वही थीम अंदर रखी गई है। अंदर घोड़ों की सजावट रखी गई है, अंदर चिड़ियाओं की सजावट रखी गई है। तो जितनी भी सजावट रखी गई है, मुकेश और नीता ने ये ध्यान रखा है कि उनके बेटे के जो करीब है वानतारा, उसको उसी थीम के अनुसार उसको डिजाइन किया जाए। हालांकि बहुत खूबसूरत सजावट हमें देखने को मिली है, बिल्कुल यूनिक है, बिल्कुल डिफरेंट है, लेकिन अपने बेटे की खास चॉइस का ध्यान रखते हुए पूरी सजावट की गई है अंदर।
हम्म अच्छा सौरभ, आज आजकल जब भी वेडिंग होती है तो किस डिज़ाइनर की ड्रेस पहनी जा रही है इस पे बहुत ज़्यादा फोकस होता है, तो आ, क्या कोई ख़ास डिज़ाइनर है जिसकी ड्रेस को पहन रहे हैं दोनों?
जी जी देखिए, हमने लगातार देखिए हमने एक दो दिन पहले हमने एक स्टोरी चलाई थी किस तरीके से अंबानी लेडीज़ ने अपने पहनावे को चुना है, डिज़ाइनर्स को चुना है, और ख़ास तैयारी जो आज नीता अंबानी आज जो साड़ी पहनने वाली है, हमने कल भी उस साड़ी को हमने दिखाया था, बनारसी साड़ी है वो, और किस तरीके से ट्रेडिशनल साड़ी को उस तरीके से तैयार किया गया है वो भी हमने अपने दर्शकों को दिखाया था कि किस तरह की साड़ी होगी, उसमें किस तरीके से सोने की जो जड़ी जड़ी हुई लाइन है, एम्ब्रॉयडरी है, वो उन्होंने कराई है।
हम्म हम्म
हालांकि हर चीज़ को उन्होंने इंडियन रखा है और ख़ास सभी लेडीज़ ने इस चीज़ का ध्यान रखा है कि जितना भी पहनावा होगा इन, उनकी शादी में अनंत अंबानी की, वो पूरा तरीके से इंडियन रखा जाएगा। हालांकि उन्होंने जितने भी उनके विदेशी मेहमान हैं जो यहाँ पे आ रहे हैं, उनके लिए भी, उनको भी एक ड्रेस कोड दिया गया है। उनको इंडियन ड्रेस कोड में देखते हुए बहुत सरप्राइज भी हो रहा है, बहुत अच्छा भी लग रहा है कि किस तरीके से कहते हैं भारतीय भारतीय परंपरा का एक प्रतीक हमें देखने को मिल रहा है इस शादी में।
हम्म हम्म यानी सौरभ कह सकते हैं कि ह्यूमन टच के साथ साथ जो ट्रेडिशन है, जो भारतीय परंपरा है, उसको इस वेडिंग में फॉलो किया जा रहा है।
जी
अच्छा, आपने विदेशी मेहमानों के आने की बात कही, आपने कहा जॉन सीना पहुंचे और उनका अंदाज भी हमने देखा Bharat 24 पर, अपने दर्शकों को भी दिखाया। और कौन कौन पहुंच रहा है यहाँ पर?
जी देखिए, किम कर्दाशियन के हमने विजुअल दिखाए होंगे, हम लगातार बता रहे कि कितनी एक्साइटेड है वो, उनको ऑटो में भी घूमते हुए देखा गया। मुंबई की बारिश में मौसम जो बारिश का है उसका आनंद लेते हुए वो ऑटो में घूम रही हैं। जिस तरीके से उनका तिलक लगा के उनका होटल में वेलकम किया गया, बहुत ही खुश दिखाई दे रही हैं। हर ट्रेडिशन को, इंडियन ट्रेडिशन को वो इंजॉय कर रही हैं और लगातार उनको रोड पे एक ऑटो में देखा गया दोनों कर्दाशियन सिस्टर्स को। तो इस तरीके के तमाम जो हमारे विदेशी मेहमान हैं, हमने सैमसंग के ओनर भी देखे जो यहाँ पे पहुँचे हैं, हमने और लगातार अभी लोग हम जिनको स्पॉट कर पाए उनमें से यही तमाम नाम हैं, लेकिन बहुत सारे और तमाम लोगों के आने की यहाँ पे खबरें हैं और उन उन लोगों के विजुअल्स भी हम आपको दिखाएंगे, लेकिन लगातार अभी सभी लोगों का आना लगा हुआ है और हम जिनको कैप्चर कर पाएंगे इंडियन ट्रेडिशनल ड्रेसेस में हम अपने दर्शकों को ज़रूर दिखाएंगे। हालांकि अभी जो अभी कोई भी इंटरनेशनल जो उनके मेहमान हैं वो उनमें से अभी तक कोई नहीं पहुंचा है और हमारे सेलेब्स धीरे धीरे आना शुरू हुए हैं।
हम्म हम्म अच्छा, मेहमानों की फहरिस्त में सौरभ कौन कौन से नाम हैं और किस अंदाज में वो पहुंचने वाले हैं ये आप बता रहे हैं, लेकिन जो बड़े स्टार्स हैं उसमें कौन कौन पहुंचने वाला है?
जी
ये इनविटेशन हालांकि मुझे लगता है कि देश भर में लोगों को दिया गया है इनविटेशन, तो हर कोई वहां पहुंचेगा ही। अब तक कौन कौन पहुंच चुका है वहां?
जी देखिए, हालांकि तमाम जो हमारे बॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ हैं वो आ रहे हैं, लेकिन जो अनंत और राधिका के बहुत क्लोज फ्रेंड्स भी माने जाते हैं, जिसमें अनन्या अनन्या पांडे हैं और हमारे वीर पहाड़िया हैं, वो वो पहुंच चुके हैं। लेकिन एक शख्स का नाम, क्योंकि सुबह से खबरें चल रही हैं, अक्षय कुमार कोविड पॉजिटिव हो गए हैं, उनके आने का संशय बना हुआ है, क्योंकि आपने भी और हमारे दर्शकों ने देखा होगा सुबह से खबरें चल रही हैं कि वो बीमार हैं, अक्षय कुमार नहीं आ पाएंगे।
हम्म
हालांकि उनके आने का संशय है, लेकिन जितने तमाम नाम हमने हम आपको बता रहे हैं, अनन्या पांडे, वो सारा अली खान, वीर पहाड़िया, वो तमाम लोग पहुंच चुके हैं और बाकी लोगों के आने का हम इंतज़ार कर रहे हैं। कौन-कौन आता है, कौन-कौन उनको उनकी शादी में शामिल होता है और कितने अच्छ, और, और बेहतरीन गिफ्ट्स के साथ आता है, ये हम अभी हम उन सभी का इंतज़ार कर रहे हैं यहाँ पे।
हम्म अच्छा, कल का जो इवेंट है क्या वो भी यहाँ पे ही रखा गया है, जो आशीर्वाद समारोह रखा गया है, और रिसेप्शन का वेन्यू क्या होने वाला है?
देखिए, मेरे पीछे जियो सेंटर है, आप मैं आपको एक बार फिर तस्वीरें दिखा रहा हूँ। सारे तमाम प्रोग्राम, चाहे वो आज का हो, कल का हो, परसों का हो या पंद्रह तारीख का हो, सभी सभी प्रोग्राम इसी जियो सेंटर में होने वाले हैं, क्योंकि एक जियो सेंटर एक ऐसा है यहाँ पे हम हम Bharat 24 यहाँ पे आमिर खान की बेटी के रिसेप्शन में भी आया था। हालांकि ये बहुत बड़ा एक हॉल है जिसमें कम से कम 5000 के आसपास लोग आ सकते हैं। तो आप तो पूरे मुंबई में एक यही सेंटर है जिसमें आप तमाम लोगों को गैदर कर सकते हैं एक जगह पे। तो जितने भी प्रोग्राम आज से शुरू हो रहे हैं, उनकी लगन विधि का हो, शादी का हो, रिसेप्शन का हो या आशीर्वाद समारोह का हो, सब यहीं पे संपन्न होंगे।
हम्म हमने कुछ पॉलिटिशियंस को भी देखा, वो भी पहुंच रहे हैं। आपने बताया भी कि प्रधानमंत्री मोदी भी कल पहुंच सकते हैं, आशीर्वाद दे सकते हैं, तो उनके कार्यक्रम को लेकर के कोई डिटेल इंफॉर्मेशन आपके पास?
जी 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 हालांकि देखिए, एक प्रोटोकॉल के तहत बहुत सारी इंफॉर्मेशन हमें नहीं मिलती, लेकिन एक अंदेशा है कि वो कल आएंगे और ज़रूर आएंगे, लेकिन वो किस वक्त आएंगे और किस समय पहुंचेंगे इसका इसका अभी हमें शेड्यूल नहीं मिला है, लेकिन जैसे हमें शेड्यूल मिलेगा हम वो, वो शेड्यूल आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। शिखा।
हम्म अच्छा, लगातार हम सौरभ अपनी स्क्रीन पर यह भी दिखा रहे हैं कि विदेशी मेहमान में कौन-कौन पहुंच रहा है, किस अंदाज में पहुंचेगा, ये जाहिर है आप हमें पहुंच दिखाएंगे और ये हमें आप बताएंगे।
जी।
लेकिन अब चूंकि मुहूर्त जो है उसका समय बहुत पास आता जा रहा है, ऐसे में जाहिर है वहाँ हलचल भी होगी, अगर आप ज़रा वो तस्वीरें भी दिखा पाए।
जी देखिए, मैं आपको एक गेट दिखाता हूँ। इसी सामने आपको गेट दिख रहा होगा सफ़ेद रंग का, इसी गेट से सारी मीडिया जो है वो इसी गेट से अंदर गई थी और इसके आगे बहुत सारी सिक्योरिटी चेकिंग है जिसके तहत होके आपको अंदर जाना पड़ेगा और सारे मीडिया के लोग वहीं खड़े हैं। एक रेड कारपेट बनाया गया है जहाँ पे खड़े होके हम सभी को रेड कारपेट पे कैप्चर कर रहे हैं, लेकिन हाँ, क्योंकि सिक्योरिटी बहुत टाइट है, जो एक बार बाहर आ रहा है उसको वापस अंदर नहीं जाने दिया जा रहा क्योंकि सिक्योरिटी चेकिंग्स है। और हालांकि बहुत सारे पुलिसकर्मी यहाँ पे हैं, पुलिसकर्मी के अलावा इनकी पर्सनल सिक्योरिटी भी यहाँ का ध्यान दे रही है कि किस तरीके से कोई सिक्योरिटी ब्रीच ना हो, क्योंकि बहुत सारे तमाम इंटरनेशनल जो लोग हैं वो भी हैं, हमारे सेलिब्रिटीज़ भी हैं और हर चीज़ का बहुत बारीकी से ध्यान जा रहा, दिया जा रहा है सिक्योरिटी को लेके, और हर एक आदमी, हर एक शख्स को बारीकी से चेक कर रहा है ताकि कोई भी ऐसी चीज़ अंदर ना ले जाई जा सके जिसकी वजह से तमाम मुश्किलों का सामना सभी लोगों को किया जा करना पड़े, मेहमानों को। तो बहुत सारे सिक्योरिटी चेकिंग के बाद हमें भी अंदर एक जगह मिली थी और अब हम बाहर हैं तो हम आपको बाहर का नज़ारा दिखाई दे रहे हैं कि उस रोड पे जो जो रोड आप सामने देख पा रहे हैं वहाँ पे सारी वीआईपी मूवमेंट्स के लिए गाड़ियों को गाड़ियाँ जा रही है और जो ये रोड है जो हम जिस पे हम खड़े होके आपको लाइव दे रहे हैं, यहाँ पे वन वे कर दिया गया है इस रोड को, तो ट्रैफिक भी डाइवर्ट किया जा रहा है ताकि आम लोगों को भी कोई परेशानी का सामना ना करना पड़े। शिखा।
हम्म अच्छा, सिक्योरिटी की आप बात कर रहे हैं तो सिक्योरिटी के लिहाज से आ, वहाँ पर क्या इंतज़ाम आप अगर दिखा पाए?
जी देखिए, मैं अपने कैमरामैन से गुजारिश करूंगा कि वो सामने दिखा पाए। देखिए थोड़े से आगे हम आए, ये ये देखिए, ये वीआईपी गेट है जहाँ से सब लोग वीआईपी गाड़ियाँ रुक रही है और सब तमाम वीआईपी लोग अंदर जा रहे हैं।
हम्म।
तो आप देख सकते हैं कि कम से कम 200-300 लोगों की सिक्योरिटी है, पर्सनल सिक्योरिटी है, पुलिस वाले हैं, सीआरपीएफ वाले हैं, सीआईएसएफ वाले हैं, जो लोगों को अंदर जा रहे जाने दे रहे हैं, वीआईपी मूवमेंट्स हो रही है ताकि उन वीआईपी लोगों को भी किसी मुश्किलों का सामना ना करना पड़े। हर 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 तमाम वीआईपी गेट अलग बनाया गया है, मीडिया के लिए गेट अलग बनाया गया है, बॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ के लिए अलग गेट बनाया गया है ताकि बहुत ज़्यादा कंजस्टेड ना हो जाए ट्रैफिक ट्रैफिक ना एक जगह इकट्ठा हो जाए ताकि आम लोगों को इसका मुश्किलों का सामना करना पड़े। शिखा।
सौरभ, कुल कितने मेहमान यहाँ पर पहुंच रहे हैं, इसको लेकर के कोई आइडिया आपके पास? सौरभ, आप तक आवाज पहुंच रही है मेरी?
जी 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 जी।
कितने कुल मेहमान यहाँ पहुंच रहे हैं?
जी शिखा, शिखा एक बार अपना क्वेश्चन रिपीट करेंगे आप?
मैं आपसे सवाल ये पूछ रही हूँ सौरभ कि यहाँ कितने लोग पहुंच रहे हैं, टोटल नंबर ऑफ गेस्ट्स क्या है?
देखिए अभी हम अंदर थे तो लगभग मुझे लगता है कि हर हर वो सेलिब्रिटी वो पहुंच चुका है जो अंबानी परिवार के क्लोज है, जो उनके बच्चों के क्लोज है। आकाश अंबानी की एक अलग फ्रेंड लिस्ट है, anant ambani की एक फ्रेंड लिस्ट अलग है, राधिका के भी बहुत क्लोज लोग हैं जिसमें जाह्नवी कपूर का नाम शामिल है। वो तमाम लोग उनका वेलकम करने के लिए अभी पहुंच चुके हैं और जो तमाम गेस्ट लिस्ट मुकेश अंबानी, नीता अंबानी की है, वो लोग धीरे धीरे अभी पहुंच रहे हैं।
हम्म
और मुझे लगता है कि आठ नौ बजे तक आ, आ, सारे सेलिब्रिटीज जिनको इनवाइट किया गया है वो हम उनको अंदर देख पाएंगे।
हम्म ठीक है सौरभ, आप बने रहिएगा। तो ज़रा आपको एक बार फिर से डिटेल इन्फॉर्मेशन दे देते हैं। इस समय अनंत और radhika merchant की शादी की तैयारियां हो रही है। अब से कुछ ही देर बाद कार्यक्रम की शुरुआत हो जाएगी और हर बड़ा हस्ती यहाँ पहुँचने वाला है, तो जाहिर है यहाँ तैयारियां इस समय पूरी है। अंबानी परिवार में आज उत्सव का दिन है और इस उत्सव के दिन पर अंबानी परिवार तो तैयार है ही, और एक एक करके जो स्टार्स हैं वो चाहे पॉलिटिशियंस हों, चाहे फिल्म स्टार हों, विदेश से आए हुए मेहमान हों, अलग अंदाज में इस समय नजर आ रहे हैं। यहाँ एक कॉकटेल आपको देखने को मिलने वाला है और वो कॉकटेल है हमारे रस्मों रिवाज का कॉकटेल और इसके साथ ही ह्यूमैनिटी का, जिसको आगे लेकर के anant ambani चल रहे हैं। हमने पीछे भी देखा उनके कई इंटरव्यूज़ में, उनके कई साक्षात्कार में ये साफ नजर आया कि जानवरों से बहुत ज़्यादा उन्हें प्रेम है, इसीलिए कहीं ना कहीं ये जो थीम है अंबानी परिवार ने भी कुछ ऐसा ही रखा है और इस समय तैयारी लगभग पूरी हो चुकी है। सौरभ मेरे सहयोगी ग्राउंड जीरो पर मौजूद है जहां पर इस कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। सौरभ, हमने देखा जब कार्ड्स बांटे गए शादी को लेकर के तो वो कार्ड जो है बड़ा वायरल हुआ। अब जाहिर है यहाँ क्योंकि जितने भी स्टार्स हैं वो तो पहुँचेंगे ही, पॉलिटिशियंस पहुँचेंगे और फिर अंबानी परिवार खुद वहाँ मौजूद होगा, तो पैपराजी को लेकर के क्या तैयारी वहाँ पर नजर आ रही है? मुझे लगता है कि लगभग जितने भी मीडिया हाउसेज हैं वो तो वहाँ पहुँचे ही हैं और हर छोटा बड़ा फोटोग्राफर भी वहाँ पर इस समय मौजूद है, तो एक हलचल वहाँ नजर आने वाली है। इसलिए मैंने कहा कि ये कॉकटेल है हमारी परंपराओं का और ह्यूमैनिटी का।
जी देखिए, पेपराजी अपनी पूरी तैयारी कर चुके हैं। यहाँ पे एक गेट है जिससे अनंत अंबानी के आने की संभावना है, वो सत्रह नंबर गेट है जिसमें जिसमें हम भी नजर लगाए बैठे हैं।
जी।
तमाम जो घर के परिवार के लोग हैं वो उसी गेट से आ रहे हैं। पेपराजी, हर पेपराजी अपने कैमरे में कैद करना चाहता है वो तस्वीरें जो मुझे लगता है कि हर तमाम भारतीय देखना चाहता है कि किस तरीके से, किस परिधानों में वो दूल्हा दुल्हन हमारे समक्ष आएंगे। बस उसी एक घड़ी का इंतजार है जब वो रेड कारपेट पे आएंगे और उनकी ड्रेसेस, उनकी इंडियन ट्रेडिशनल जिसको हमेशा से ही फॉलो करता है अंबानी परिवार, वो हमें देखने को मिलेगा।
हम्म। हम्म।
और सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ मैं आपको बता दूं, यहाँ पे सबसे ज़्यादा ध्यान रखा गया है खाने का।
हम्म।
दो सौ से ज़्यादा डिशेज हैं जिसका, जिसको हमारे इंटरनेशनल मेहमान उसका स्वाद चखेंगे और हमारी परंपराओं को देखेंगे।
हम्म।
बहुत सारी परफॉर्मेंसेज है सिंगर्स की और जयपुर से स्पेशली मामे खान हैं वो जो परफॉर्म करने वाले हैं अंदर, और उनके साथ भी एक्सक्लूसिव हम इंटरव्यू करेंगे और, और ये भी जानेंगे कि आखिर कौन-कौन से ऐसे गाने हैं जिस जिस पे लोग थिरके हैं अंदर।
हम्म। जी।